नमस्कार साथियों, आप सभी का Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। मैं धीरेन्द्र सिंह आज आपके सामने जिस सीरीज़ के वीडियो लेके आ रहा हूँ, ये हमारे cg tet programme का एक हिस्सा है। cg tet जो कि एग्ज़ाम आपका 18 सितंबर को होने वाला है। इस एग्जामिनेशन की नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आ गई और एग्ज़ाम भी बहुत जल्दी कंडक्ट हो रहा है। इस वजह से इतने कम समय पे आपको सारा लेक्चर डिलीवर कर पाना संभव नहीं है। इसी समस्या के चलते हमने सोचा क्यों ना आपको सारे विषयों के महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भागों के लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिया जाए। इसीलिए मैं आपके सामने जो शिक्षा शास्त्र जिसे हम पेडोलॉजी कहते हैं और बाल विकास, इससे संबंधित विषय के कुल 10 लेक्चर, 8 लेक्चर जो भी संभव हो पाया वो आपके सामने डिलीवर करूंगा। इसी तरह सारे विषयों के आपके हिंदी भाषा हो गई, अंग्रेजी भाषा हो गई, आपका पर्यावरण हो गया, आपका मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, इन सभी विषयों के लेक्चर्स आपके सामने डिलीवर किए जाएंगे। तो चलिए आ, आते हैं अपने विषय पर। आ, मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। जी हाँ साथियों, एक ऐसा विषय जिसे हम बचपन से जीते आए हैं, समझते आए हैं, उस विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं इस लेक्चर पे। और जब सुनने में ये विषय आता है कि बाल विकास और शिक्षा शास्त्र है क्या, तो जो विषय है या जो इसके शब्द हैं बड़े सामान्य जनरलाइज लगते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि इस लेक्चर में किन किन बिंदुओं पर हम चर्चा करने वाले हैं जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। इसमें हम पहला बिंदु जो देखेंगे वो होगा आपका शिक्षा की अवधारणा एवं शिक्षा का महत्व। शिक्षा की अवधारणा क्या है, क्या शिक्षा से आप समझते हैं, हमारे जीवन में इसका महत्व क्या है। दूसरा हम देखेंगे वृद्धि और विकास, वृद्धि से आप क्या समझते हैं और विकास क्या है। तीसरा हम देखेंगे वृद्धि विकास में क्या क्या अंतर, मूल अंतर क्या है जिसके आधार पर हम दोनों को अलग करते हैं। तीसरा है विकास के विभिन्न आयाम, विकास जब भी होता है वो किन आयामों पर होता है, किन बिंदुओं पर होता है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और अगला है विकास की अवस्थाएं। तो जैसा कि मैंने बात किया कि हम देखेंगे पहला कि शिक्षा क्या है, शिक्षा शास्त्र से हम क्या समझते हैं, बाल विकास से हम क्या समझते हैं। जब भी शिक्षा की बात की जाती है या एजुकेशन की बात की जाती है तो हमारे मन में एक ही चीज़ आती है या दिमाग में एक ही चीज़ आती है कि हम शिक्षा का अर्थ क्या लगाते हैं। सामान्य अर्थों में शिक्षा से कहने का मतलब हमारा ये होता है कि हमने स्कूल में, हमने कॉलेज में जिन विषयों की पढ़ाई की है, जिन कोर्सेज की पढ़ाई की है, जो सब्जेक्ट्स हमने पढ़े हैं, हम उन्हीं को शिक्षा समझते हैं।
हम ये मानते हैं कि हमने जितने भी सर्टिफिकेट लिए हैं, जितनी भी डिग्रियां ली हैं, वो शिक्षा के अंतर्गत आती हैं। और स्वाभाविक सी बात है कि समाज में शिक्षित उसी व्यक्ति को समझा जाता है जिसने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन की कर लिया है, जिसने इंजीनियरिंग कर ली है या उससे भी बड़ी बड़ी डिग्रियां प्राप्त कर ली हैं। साथियों, जिस परीक्षा की आप तैयारी करने वाले हैं, इस परीक्षा में आप एक बालक के भविष्य को गढ़ने वाले हैं और यह विषय देखने में आपको थोड़ा सा बोझिल लगता है, जटिल लगता है। खास करके इसके प्रश्नों को जब आप देखते हैं तो आप इस मुश्किल में आ जाते हैं कि इतने कठिन कठिन शब्दों का प्रयोग किया गया है। संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, विकास, विकास की अवधारणाएं, परिवर्तन और तरह तरह की बातें हैं। अगर इस विषय को आप सामान्य करके अपने दैनिक जीवन से जोड़ करके, क्योंकि आपने भी अपने जीवन में शिक्षा ग्रहण की है विभिन्न माध्यमों से, आपने भी अपना एजुकेशन लिया है, किसी ने आपको एजुकेशन दिया है, आपके भी कभी टीचर थे और आप टीचर बनने की तैयारी कर रहे हैं, तो इस विषय को अगर सामान्य जीवन से जोड़कर देखते हैं, उन्हीं पहलुओं पर विचार करते हैं, तो टर्मिनोलॉजी मैं आपको डिटेल कर दूंगा, टर्मिनोलॉजी आपको समझा दूंगा, लेकिन इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप विषय को समझें। अगर आप विषय को सामान्य तरीके से समझने का प्रयास करते हैं, जैसा आपने अपने दैनिक जीवन में या अपने अब तक के जीवन में अनुभव किया है, उन अनुभवों को समझने का प्रयास करते हैं और आपके घर में जो बालक है या जो भी बच्चा है वो कैसे बढ़ रहा है, कैसे देख रहा है, कैसे सीख रहा है, कैसे समझ रहा है, इन चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं, तो ये विषय बिल्कुल भी सरल हो जाएगा। आइए अपने विषय पर आते हैं। जब भी हम शिक्षा की बात करते हैं या एजुकेशन की बात करते हैं तो शिक्षा से सामान्य अर्थ ये लगा लिया जाता है कि अगर हमने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, पोस्ट, पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है या बड़ी-बड़ी डिग्रियां हमने ले ली हैं, तो हम क्या कहलाएंगे? शिक्षित कहलाएंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये शिक्षा का बहुत ही छोटा रूप है कि हमने अपनी स्कूली या कॉलेज की एजुकेशन पूरी कर ली है। शिक्षा को एक व्यापक रूप में, एक ब्रॉड डायमेंशन में देखा जाना चाहिए। हर वो कार्यक्रम, हर वो क्रियाविधि, हर वो बातें जो आपको एक बेहतर इंसान बनाती हैं, आपके विवेक बढ़ाती हैं, आपके इंटेलिजेंस को बढ़ाने में, आपके सोचने समझने की क्षमता बढ़ाने में और एक समाज में रहने लायक एक सामाजिक प्राणी बनाने में आपको सहयोग प्रदान करती है, वो सारी बातें शिक्षा के अंतर आती हैं। चाहे आपके आचार विचार की शैली हो, चाहे आपके सोचने समझने की क्षमता हो, चाहे आपका लोगों से व्यवहार करने का तरीका हो, ये सारी बातों को हम शिक्षा के अंतर्गत लेंगे। और इसीलिए शिक्षा हमारे जीवन में और ख़ास करके बाल्यावस्था में, क्योंकि आपने देखा होगा जिस व्यक्ति का बाल्यावस्था में जैसा भरण पोषण होता है, जैसा उसको वातावरण मिलता है, जैसे उसे शिक्षा दी जाती है, वो सारे अनुभव जीवन पर्यंत उसके साथ बने रहते हैं। आपने भी अनुभव किया होगा कि आपके टीचर आपको जैसा सिखाते हैं, समझाते हैं, पढ़ाते हैं, या जो भी आपका बाल्यकाल का अनुभव रहा होगा, खास करके पाँच वर्ष की आयु से लेकर के आपके अठारह इक्कीस वर्ष की आयु तक आप जिस वातावरण में रहे होंगे, वो वातावरण, वो शिक्षा, वो ज्ञान जीवन प्रयत्न आपके लिए सहायक होती है। ठीक बोल रहा हूँ? आगे भी आप अनुभव करेंगे अपने जीवन में, आपकी आयु जो भी हो, जीवन प्रयत्न यानी कि आप अपने युवा अवस्था से लेकर के प्रौढ़ अवस्था तक जाने तक जिन भी बातों को सीखते समझते हैं वो सारी बातें आपकी शिक्षा के अंतर्गत आती हैं। लेकिन ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है बाल्य अवस्था में आपके अंदर जो विकास हुआ है या आपके माध्यम से किसी व्यक्ति के या किसी बालक के अंदर विकास हुआ है, उसी को हम बाल विकास कहते हैं। और शिक्षा कहने का अर्थ है या फिर कहे शिक्षा शास्त्र कहने का अर्थ है वो सभी बातें जिनके माध्यम से आपको सारे व्यवहारिक पहलुओं का, सारे सामाजिक पहलुओं का, सारे नैतिक पहलुओं का ज्ञान होता है, वो सारी बातें आपके शिक्षा के अंतर्गत आती हैं। और एक उसके लिए एक स्पेसिफिक विज्ञान, एक स्पेसिफिक नियम, एक स्पेसिफिक बातों का जो क्रमबद्ध अध्ययन किया जाएगा वो कहलाएगी आपकी शिक्षा शास्त्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम बात करने वाले हैं वृद्धि और विकास के बारे में। जब भी साथियों हम वृद्धि या विकास की बात करते हैं तो वृद्धि और विकास से सामान्य जीवन में अर्थ लगा जा, लगा लिया जाता है कि वृद्धि विकास जो है एक ही चीज़ है। मैं अगर कहूँ आपको कि आपके जीवन में आप डेवलपमेंट हो रहा है आपका या आपकी ग्रोथ हो रही है, तो आप बोलेंगे दोनों ही हो रही है, सामान्य बातें हैं। मतलब हम कहेंगे कि हम ग्रोथ भी कर रहे हैं, हम डेवलपमेंट भी कर रहे हैं। कहने को तो हमने कह दी कि हमने ग्रोथ भी किया, हमने डेवलपमेंट भी किया, लेकिन क्या ग्रोथ और डेवलपमेंट के बीच में आप वो मूल अंतर जानते हैं जिसके आधार पर आप परीक्षा में प्रश्नों को हल करेंगे? परीक्षा में प्रश्नों को हल करने की बात अलग है, आप अपने दैनिक जीवन में भी क्या वृद्धि और विकास के अंतर को समझ पाते हैं? वृद्धि और विकास के बीच के अंतर की बात करूं तो बड़ा ही महीन सा अंतर है वृद्धि और विकास के बीच में, एक जरा बारीक सा अंतर है। बारीक अंतर क्या है? बारीक अंतर ये है कि जब भी हम ग्रोथ की बात करते हैं तो ग्रोथ हमेशा क्या होती है? परिणाम, परिणात्मक, यानी कि क्वांटिटेटिव, परिमाण जुड़ा है उससे, परिणाम जुड़ा हुआ है कि आप मान लो आपके घर में कोई बालक है और एक बालिका है, या आपके पड़ोस में बालक बालिकाएं हैं, आप देखेंगे कि बचपने से लेकर के युवा अवस्था तक, बल्कि युवा अवस्था ना कहूँ तो प्रौढ़ अवस्था तक, यानी कि बुजुर्ग होने तक, उनके शरीर में जो मूलभूत बदलाव होते हैं, जैसे कि उनके आकार का बढ़ना, कि उनकी हाइट बढ़ रही है, उनका शरीर बढ़ रहा है, वो पहले पतले थे, युवा अवस्था होने पर बूढ़े हो गए, बुजुर्ग होने पर और पतले हो गए, उनके बालों का बढ़ना, उनके शरीर के आकार का बढ़ना, ये सारी चीज़ें किस में आएंगी? ये सारी चीज़ें आएंगी आपके ग्रोथ में।
आप खुद भी अनुभव कर सकते हैं कि आपके बचपन में जैसे थे वैसे हैं क्या अभी। एक बार अपने आप को देखिए कि बचपन में आप उठा के अपनी फ़ोटो देखते हैं, दिखाते हैं घर वालों को, अपने दोस्तों को, अपने परिचितों को कि देखो मैं बचपन में कैसा दिखता था, दिखाते हैं। ठीक, जो आपका परिवर्तन दिख रहा है बचपन से लेकर युवा, युवा से लेकर वृद्धावस्था तक, ये परिवर्तन जो है वो दो रूपों में होते हैं। उसमें से पहला रूप जो होता है वो वो आपके आकार में परिवर्तन, आपके शारीरिक रचना में परिवर्तन, ये सारे परिवर्तन क्या कहलाते हैं? ये सारे परिवर्तन कहलाते हैं ग्रोथ, कि आपकी ग्रोथ हुई है, आप में समृद्धि हुई है। जो भाग पहले कम थे वो बढ़ गए, जो बढ़ बढ़े हुए थे वो धीरे धीरे कम हो गए, तो ये क्या कहलाएगा? समृद्धि। विकास क्या कहलाएगा? विकास कहलाएगा आपकी उम्र बढ़ने के साथ साथ आपके सोचने के तरीके में, आपके इमोशंस में, आपके व्यवहार में, आपके सामाजिक व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसे हम कहते हैं विकास। कि आपने बौद्धिक स्तर पर, नैतिक स्तर पर कितना विकास किया। ठीक है, यहाँ कुछ बिंदु बताए गए हैं, इन बिंदुओं के आधार पर समझने का प्रयास करेंगे कि अब हमने पढ़ तो लिया, समझ तो लिया कि भाई वृद्धि अलग है, विकास अलग है। विकास क्या होगा? विकास आपका क्वालिटेटिव होगा और आपका वृद्धि क्या होगी, वो क्वांटिटिव होगी। ठीक है, लेकिन ऐसे कौन से बिंदु हैं जिनके आधार पर हम परीक्षा को, परीक्षा हॉल में या परीक्षा के प्रश्नों को हल कर पाएंगे, उसके लिए कुछ बिंदु होना आपके पास बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इन्हीं बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे कि वृद्धि और विकास में बेसिक मूल अंतर क्या है। अगर मैं अंतर की बात करूं तो पहले तो हम देखेंगे कि परिवर्तन की प्रकृति के आधार पर, यानी कि चेंज ऑफ नेचर, नेचर में जो चेंज हो रहा है उसमें परिवर्तन की जो प्रकृति है, सॉरी चेंज का जो नेचर है उसके आधार पर हमारे बचपन से लेकर हमारे बाल्य अवस्था से लेकर युवा अवस्था तक या विभिन्न आयामों में विकास वृद्धि किस प्रकार से अलग-अलग होती है। अगर मैं बात करूं परिवर्तन की प्रकृति के आधार पर, तो जब भी आपका वृद्धि होगी यानी कि ग्रोथ होगा, वो हमेशा क्या होगा? मात्रात्मक होगा। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आपकी वृद्धि हमेशा मात्रात्मक होगी। वहीं पर अगर बात करूं मैं वहीं पर बात करूं अगर मैं विकास की, विकास आपका मात्रात्मक होने के साथ ही साथ गुणात्मक भी होगा। दूसरे पॉइंट को देखते हैं कि परिवर्तन की प्रकृति कैसी होगी। तो परिवर्तन की प्रकृति जो होती है, ग्रोथ में आपका प्रत्यक्ष परिवर्तन होता है, डायरेक्ट चेंज जो आपको दिखाई देता है। प्रत्यक्ष करने का मतलब जो आपको दिखाई दे रहा है वो क्या कहलाएगा? प्रत्यक्ष परिवर्तन। तो हमेशा वृद्धि जो होगी, ग्रोथ होगी, वो प्रत्यक्ष होगी, जो आपको सामने से दिखाई देगी। लेकिन जो आपका डेवलपमेंट होगा, डेवलपमेंट आपका हमेशा क्या होगा? अप्रत्यक्ष होगा, दिखाई नहीं देगा। जैसे कि आप किस तरह से सोचते हैं, समझते हैं, व्यवहार करते हैं, ये दिखने की चीज़ नहीं है, ये आपके अनुभव की चीज़ है। मतलब वो अप्रत्यक्ष है लेकिन है।
ठीक है, दूसरा पॉइंट देखें तो शारीरिक परिवर्तन। शारीरिक परिवर्तन किसमें होगा? आपके ग्रोथ के अंतर्गत आएगा, आपकी वृद्धि के अंतर्गत आएगा। क्या? शारीरिक परिवर्तन आपके शरीर की बनावट में जो भी अंतर दिखाई दे रहा है वो आपका शारीरिक परिवर्तन कहलाएगा। लेकिन अगर आप विकास की बात करें, डेवलपमेंट की बात करें, तो शारीरिक के साथ ही साथ ये मानसिक भी होता है और व्यवहारिक भी होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। अगर मैं बात करूं कि ग्रोथ आपकी क्या होगी, ग्रोथ आपकी हमेशा रचनात्मक होगी, कंस्ट्रक्टिव होगी। मतलब आपका अगर शरीर का विकास हो रहा है, आपके अगर हाथ पैर का विकास हो रहा है, आपकी बनावट में विकास हो रहा है, तो ये हमेशा रचनात्मक होगा, एक नई रचना बनती चली जाएगी। ये कभी भी डिस्ट्रक्टिव नहीं होगा, विनाशात्मक नहीं होगा। लेकिन आपका विकास रचनात्मक होने के साथ साथ विनाशात्मक भी हो सकता है। कैसे हो सकता है कि एक घर में एक बालक, दो बालक हैं, एक बालक जो होता है, आपने फिल्मों में भी देखा होगा कि एक राम है और श्याम है। और राम जो है पढ़ लिख कर क्या हो गया, अच्छा पुलिस अफसर बन गया, एक अच्छा नागरिक बन गया, लेकिन श्याम की संगति गलत हो गई तो उसकी वजह से क्या हो गया, वो गुंडा बन गया, बदमाश बन गया। तो यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा है कि वृद्धि, वृद्धि जो है आपको रचनात्मक परिवर्तन दिखा रही है, लेकिन आपका विकास जो है वो रचनात्मक होने के साथ साथ विनाशात्मक भी हो सकता है। इसीलिए टीईटी के एग्जाम में आपके सिलेबस में दिया गया है कि आप बच्चों को किस तरह की शिक्षा दें, किस तरह का ज्ञान दें कि वो रचनात्मक बने, विनाशात्मक नहीं बने। तो ध्यान रखिएगा, सिलेक्शन होने के बाद भी आपको इस बात का ध्यान रखना है कि केवल एग्जाम निकालना आपका काम नहीं है। जनरली होता है कि हर तरह की परीक्षा में हम सिलेबस को पढ़ते केवल इसलिए हैं कि उसको पढ़ करके क्या होगा, हमारा एग्जाम निकल जाएगा। नहीं भाई, जो सिलेबस दिया गया है उसको पढ़ने के साथ साथ आपको ये भी विचार करना है कि आपके सिलेबस में वो बातें क्यों हैं, क्यों लिखी गई हैं। इसलिए लिखी गई हैं ताकि उसका आप अपने जीवन में पालन करें, आपके साथ जो लोग जुड़े हैं उनके जीवन में भी पालन कराएं। सामान्यतः सरकारी नौकरियों में देखा गया है कि बालक या बालिकाएं या छात्र जो होते हैं वो केवल एग्ज़ाम पास करने के लिए पढ़ाई करते हैं। ऐसे में आपका एफर्ट भी काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर आप सिलेबस को समझ करके, उसकी प्रकृति को समझ करके, वो क्या चाह रहा है आपसे, अगर आपने इस बात को समझ लिया, अगर इस बात का अनुभव करते हैं कि आप अच्छे शिक्षक हैं, तो सिलेबस समझने में आपको बहुत ही आसानी होने वाली है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं व्यापकता के आधार पर, यानी इसके अर्थ के आधार पर बात करूं कि वृद्धि और विकास की व्यापकता क्या है, इसका अर्थ क्या है, तो आप देखेंगे कि वृद्धि अपने आप में एक संकुचित एरिया है, एक इसका व्यापकता बहुत ही सामान्य है, छोटी है, एक पहलू है वो हमारे विकास का, जबकि विकास का डायमेंशन या व्यापकता क्या है, काफ़ी बड़ी है। हाँ, वृद्धि इस विकास का एक छोटा सा पार्ट है, मतलब आपका विकास यदि हो रहा है तो आपकी वृद्धि भी होगी, लेकिन वृद्धि होने के साथ साथ बाकी डायमेंशंस में भी आपका डेवलपमेंट होगा, यानी क्या होगा, विकास होगा। यानी कि विकास के अंतर्गत आपकी वृद्धि आती है, वृद्धि के अंतर्गत आपका विकास नहीं होता है। वृद्धि अपने आप में एक छोटा अर्थ है या छोटा रूप है, जबकि विकास का डायमेंशन क्या है, ब्रॉड है। समय सीमा, अगर समय सीमा की बात करें तो वृद्धि एक निश्चित समय सीमा तक होती है। मतलब आप बचपन में जब आप पाँच साल के होते हैं आपकी हाइट अलग होती है, आपके रंग रूप अलग होता है, शरीर की बनावट अलग होती है। लेकिन जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती चली जाती है, लगभग कहा जाता है, ऐसा सामान्य सामाजिक कहा जाता है, ऐसा कोई स्पष्ट वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। लोग कहते हैं, आपने सुना होगा कि अरे यार तुम्हारी हाइट अब नहीं बढ़ेगी, क्यों नहीं बढ़ेगी, तुम बीस इक्कीस साल के हो गए यार, इसके बाद तो हाइट बढ़ती नहीं है, यानी अठारह साल तक बढ़ेगी या बीस साल तक, इसका तय पैमाना नहीं है, कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं है। एक जनरलाइज बात है जो हम सुनते रहते हैं कि अठारह बीस साल तक आपकी हाइट बढ़ेगी, उसके बाद नहीं बढ़ेगी, उसके बाद कुछ सालों तक आपके चेहरे की बनावट बदलेगी, उसमें नया चीज़ आएगा, लेकिन उसके बाद नहीं होगा। यानी कि वृद्धि आपकी एक निश्चित समय सीमा तक होती है, लेकिन विकास का कोई समय सीमा नहीं है। विकास होने का कोई पैमाना या कोई टाइमलाइन तय नहीं है कि कब तक आप विकास करेंगे, कब तक आप विकास नहीं करेंगे। आपने देखा होगा कि कई व्यक्ति जो है 25 साल, 26 साल, 27 साल की उम्र तक घर में पड़े हुए हैं, अलाल टाइप से, उन्हें कोई कार्य नहीं है, उनके दिमाग में ऐसा कुछ नहीं है जिसके बल पर वो अपने जीवन का निर्माण कर सके, या बिल्कुल शिथिल अवस्था में घर पे पड़े हुए हैं। अचानक वो ऐसे मोटिवेट होते हैं, ऐसी चीज़ें उनके जीवन में आती हैं, ऐसा ज्ञान अनुभव उनके जीवन में आता है, समाज में ऐसा कुछ परिवर्तन उनको दिखाई देता है, तो क्या होते हैं, अचानक मोटिवेट हो जाते हैं और क्या कर डालते हैं, 26 साल के बाद या 28 साल के बाद या 30 साल के बाद भी अपने व्यक्तित्व का विकास कर लेते हैं, अपने सोचने समझने के तरीके में विकास कर लेते हैं। लेकिन आपको इस बात का इंतज़ार नहीं करना है कि आप बालक को उसके ऊपर छोड़ देंगे, भाई तुम्हारा जब समय आएगा तो तुम अपना क्या कर लेना, विकास कर लेना, वृद्धि तो तुम्हारी हो ही रही है। ऐसा नहीं करना है। ये हमारा कर्तव्य है कि उसको जब हम शिक्षा दे रहे हों तो शिक्षा में इन सभी बातों का ध्यान रखें और उसके सभी आयामों का विकास करने का हम पूरा प्रयास करें। तो मैंने कहा कि क्या होता है, आपकी इसकी एक निश्चित समय सीमा होती है कि एक निश्चित समय तक आपका क्या होगा, आपका ग्रोथ होगी एक निश्चित समय सीमा तक आपकी समृद्धि या वृद्धि कहें वो आपकी एक निश्चित समय सीमा तक होगी। लेकिन आपका जो विकास है, विकास की कोई समय सीमा नहीं है। विकास आपके बाल्यकाल से लेकर के आपके वृद्धावस्था तक आपकी समय सीमा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें वृद्धावस्था तक आपका विकास हो सकता है। आप 25 की उम्र में, आप 30 की उम्र में, आप 40 की उम्र में कहीं ना कहीं से कुछ सीखते हैं, समझते हैं और अपना जीवन में उसका पालन करते हैं, उसे लागू करते हैं, जिसके दम पर आपका विकास जो है वो प्रभावित होता है। ठीक है, अगला देखते हैं मापन। अब भाई सिंपल सी बात है, इतनी सारे मैंने बातें आपको बता दी और शुरू में मैंने बताया आपको कि वृद्धि जो है या समृद्धि या ग्रोथ जो है वो क्या है, मात्रात्मक है। तो जो चीज़ें मात्रात्मक होगी उसका मापन भी संभव होगा। आप हाइट नाप सकते हो कि नहीं नाप सकते हो अपनी, कि कितना हाइट बढ़ी है, अपना मोटापा नाप सकते हो कि नहीं कि मैं इतना मोटा हो गया हूँ। अब भैया अभी एसआई की भर्ती चल रही है, एसआई की भर्ती में नाप जोख चल रहा है, शारीरिक नाप जोख, तो मतलब क्या है, वो जो आपकी एक ग्रोथ का पैमाना उन्होंने तय कर दिया है, उस पैमाने के आधार पर क्या हो रहा है, आपका नाप जोख हो रहा है कि आपका चेस्ट कितना है, आपका हाइट कितना है, ये सारे क्या है, मापन योग्य है। मतलब वृद्धि को आप माप सकते हो कि वो कितनी हुई है या नहीं हुई है, लेकिन विकास को मापने का कोई पैमाना नहीं है। आप विकास को किसी भी पैमाने पर नहीं नाप सकते। आप कहेंगे कि मुझे विकास को नापना है, अरे विकास कहने का मतलब विकास किसी व्यक्ति की बात नहीं कर रहा हूँ, विकास कहने का मतलब है, डेवलपमेंट कहने का मतलब है आपने अपने वैचारिक अनुभवों के आधार पर, अपने इमोशंस के आधार पर, अपने सामाजिक अनुभवों के आधार पर अपने जीवन में जो विकास किया है, आपने जो लक्ष्य तय किया है, उस लक्ष्य को पाने के लिए आपने जो अपने मानसिक स्तर का विकास किया है, बौद्धिक स्तर का, अपने इंटेलिजेंस का जो विकास किया है, उस विकास की बात कर रहा हूँ। तो इस विकास को नापने का कोई पैमाना नहीं है। आपको कहूँ अगर कि आप अपने पड़ोसी की या अपने बालक की या अपनी स्वयं की इंटेलिजेंसी को नापिए, मानसिक क्षमता को नापिए, बौद्धिक स्तर को नापिए, तो क्या आप कह पाएंगे ये इतना किलोमीटर, इतने मीटर है या इतने लीटर है या इतना है? नहीं कह पाएंगे। सिंपल सी बात है कि आप विकास को बिल्कुल भी नाप नहीं सकते, इसको नापने का कोई भी पैमाना नहीं है। आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने बताया, अभी तक की बातें क्लियर हो गई होंगी आपको कि ग्रोथ और डेवलपमेंट, समृद्धि या वृद्धि अथवा विकास, तो इसमें अंतर क्या है अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ तक जो पहुँचे हैं, जो भी बातें आपको समझ में नहीं आई होंगी या कुछ कंफ्यूजन होगा आपके अंदर में, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेगा कि क्या प्रॉब्लम आपको है या क्या समझने में दिक्कत आ रही है, ऐसा कोई प्रश्न है जिसका उत्तर समझने में आपको समस्या आ रही है, तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। आने वाले वीडियो में मैं उसको लेने का पूरा प्रयास करूंगा। हम जैसा कि आपको क्लियर हो गया है कि विकास जो है वो एक अलग ही पहलू है, तो ऐसे कौन-कौन से पहलू है जिन आधारों पर हमारा विकास होता है। ये पहला लेक्चर जो है एक थोड़ा सा ब्रॉड डायमेंशन देने की कोशिश की गई है। अगले लेक्चर से आपको स्पेसिफिक सिलेबस वाइज चीज़ें डिलीवर की जाएंगी, लेकिन जब तक आप विषय को समझेंगे नहीं तब तक उसे हल कर पाना थोड़ा मुश्किल होगा। थोड़ा पेशेंस बनाए रखें और विषय को समझते चलें। विकास के विभिन्न पहलुओं की बात मैंने आपसे की थी। विकास के विभिन्न पहलू कौन-कौन से होते हैं, तो विकास के पहलू पहला तो बताया मैंने आपके शारीरिक, शारीरिक विकास होगा। मैंने कहा था कि ग्रोथ डेवलपमेंट का पार्ट है। अब आप कहेंगे कि शारीरिक विकास जो है वो तो ग्रोथ है, वृद्धि है, ये विकास के अंतर्गत कैसे आ गया? तो भैया विकास का एक पार्ट है वृद्धि। आपका वृद्धि होगा तो ही आपके विकास होगा, लेकिन केवल वही नहीं है, उसके अलावा भी अन्य पहलू हैं जो आपके विकास के अंतर्गत आते हैं। आपका विकास सामाजिक होता है, जिस समाज में आप रहते हैं उस समाज के अंतर्गत रह करके आप समाज की चीज़ों को सीखते हैं, समझते हैं। आपको पता होता है कि मेरे समाज में क्या करना है, क्या नहीं करना है। समाज आपको सिखाता है किस तरह से जीना है, किस तरह से उठना है, बैठना है, किन परिस्थितियों में क्या कार्य करने हैं, शादी क्यों जरूरी है, विवाह क्यों जरूरी है, पढ़ना क्यों जरूरी है। प्लस आपके समाज ही आपको अनुभव देता है कि जीवन में कौन किन परिस्थितियों में आप किस तरह का व्यवहार करेंगे। तो क्या आपका सामाजिक पहलू इसमें नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। सामाजिक पहलू शामिल होते हैं। संवेगात्मक, इमोशनल, कई बार आपने देखा होगा कोई व्यक्ति बहुत इमोशनल होता है, कोई व्यक्ति बिल्कुल भी इमोशनल नहीं होता है। तो ये इमोशंस आसे आते कैसे, आते कैसे हैं? ये इमोशंस जो हमारे अंदर हमारे विकास के अंतर्गत आते हैं, जो हमारा डेवलपमेंट होता है, जो हम समाज से चीज़ों को ग्रहण करते हैं, उससे हमारा संवेगात्मक विकास होता है, यानी कि इमोशनल आपका डेवलपमेंट होता है। मेंटल, मानसिक। अब मानसिक विकास क्या है? मानसिक विकास ये है कि आपके सोचने का तरीका, समझने का तरीका किस प्रकार होगा। थोड़ी स्पीड हो गई थी इसलिए मैंने थोड़ा स्लो किया ताकि आपको चीज़ें समझ में आए कि मानसिक विकास भी आपके विकास का एक पहलू है। नैतिक विकास, नैतिक विकास भी आपके विकास का एक पहलू है। एथिकल बोलते हैं कि आपके अंदर एथिक्स होने चाहिए। एथिक्स कैसे जागृत होंगे? एथिक्स जागृत होंगे आपके समाज से, आपके शिक्षक से, आपके माता-पिता से कि किस तरह के एथिक्स, किस, किस तरह की नैतिकता मेरे अंदर होना चाहिए, क्या नैतिक है, क्या नैतिक नहीं है। जब तक आपके अंदर नैतिकता नहीं होगी, ये नहीं कहा जाएगा कि आपने विकास कर लिया। तो विकास का एक पहलू नैतिकता भी है, याद रखिएगा। साथ ही साथ भाषात्मक, आप विभिन्न भाषाओं को अपने जीवन काल में सीखते हैं बचपन से लेकर जब आप आ, घर पे होते हैं, बचपन की अवस्था में होते हैं, तो माता पिता द्वारा कही जाने वाली भाषा को समझते हैं। आपने देखा होगा कोई भी व्यक्ति जिसकी मातृभाषा हिंदी को छोड़कर रीजनल भाषा अलग है, क्षेत्रीय भाषा अलग है, कोई छत्तीसगढ़ी बोलता है, कोई मध्य प्रदेश की भाषा बोलता है, कोई यूपी की भाषा बोलता है, कोई बिहार की भाषा बोलता है, तो बच्चा पहले जब बड़ा होता है तो वही भाषा बोलता है जो उसके माता पिता बोल रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर छत्तीसगढ़ में रहने वाला बच्चा है, छत्तीसगढ़ी पहले सीखेगा। क्यों सीखेगा? कि उसका पालन पोषण भरण कब कहाँ हो रहा है, परिवार के बीच में हो रहा है। परिवार के लोग क्या किस भाषा में बात कर रहे हैं, तो परिवार के लोग अपनी लोकल भाषा में बात कर रहे हैं, अपनी रीजनल भाषा में बात कर रहे हैं। स्कूल में आकर, आकर के वो हिंदी भाषा सीखता है, सीखता है कि नहीं? कैसे मोला खाए बर दिस कि नहीं दिस, ते का करत हस, ये सब की भाषा जो है वो कहाँ सीखता है। और बच्चे जो होते हैं जब बड़े हो रहे होते हैं और जब उनका भाषा का विकास हो रहा होता, होता है, होता है, या आपकी भी भाषा का विकास हो, जब हुआ होगा, या आपने देखा होगा आसपास के बच्चों में जो छत्तीसगढ़ में बच्चा पैदा होने वाला बच्चा है, जब वो स्कूल पहली बार जाता है और एक दो वर्ष हुए होते हैं, तो जब वो हिंदी बोलता है तो जो छत्तीसगढ़ी हिंदी मिक्स का जो टोन आता है वो बड़ा प्यारा होता है।
तो यहाँ क्या हो रहा है, भाषा भी विकास का एक पहलू है कि आप बचपन से लेकर युवा अवस्था, युवा अवस्था के बाद कॉलेज में जाते हैं, इंजीनियरिंग करते हैं, आपने छत्तीसगढ़ी भाषा सीखी, छत्तीसगढ़ी के बाद हिंदी सीखी, हिंदी के बाद अब अंग्रेजी तो ऐसा हो गया भाई देखो, अब इसे अच्छा बोलना है कि बुरा बोलना है वो आप सोच लो। अंग्रेजी ऐसा हो गया कि आपको अंग्रेजी नहीं आती है तो आप समाज में एक सभ्य व्यक्ति या पढ़े लिखे व्यक्ति नहीं कहे जाएंगे। ये मेरा विचार नहीं है, ये विचार सामान्य जन का है कि आपको अगर एजुकेटेड कहलाना है भाई आपको अंग्रेजी आनी चाहिए। तो क्या देख रहे हो, जीवन के विभिन्न चरणों में, विभिन्न चरणों में कहने का मतलब आपके बाल्य अवस्था से, आपके बाल्य अवस्था से लेकर के, ये पेन थोड़ी सी लिखा नहीं रही है, एडजस्ट करिएगा, बाल्य अवस्था से लेकर के आपकी युवा अवस्था और युवा अवस्था के बाद आपका प्रौढ़ अवस्था, प्रौढ़ अवस्था तक क्या हो रहा है, आपका भाषा आप सीख रहे हैं, नई नई भाषाओं का विकास कर रहे हैं। और कई भाषा तो बोलने की जरूरत नहीं होती है, आप युवा हैं, गाने सुने होंगे आपने, नैनों की भाषा तो क्या जाने रे, समझ रहे हैं, मतलब भाषा भी अलग अलग प्रकार की होती है। आपके फेस एक्सप्रेशन वो भी एक तरह की भाषा है कि आप लोगों से बात कर रहे हैं बिना कुछ बोले। तो क्या हो रहा है, ये हो रहा है भाषा के माध्यम से आपका विकास। यानी ये वो मुख्य पहलू हैं जिनके माध्यम से आपके जीवन में विकास जो होता है वो सार्थक होता है, और भी बहुत सारे पहलू आपके जीवन में इसके हो सकते हैं। अब विकास को के इतने सारे पहलू मैंने आपको बताए, कंफ्यूजन हो गए हो गया होगा कि सर विकास के अंदर शामिल किसको करें, ये भी विकास है, वो भी विकास है, उसको भी विकास के अंतर्गत लेंगे, उसको भी विकास के अंतर्गत लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपकी मुश्किल को थोड़ा हल कर दिया है। विकास के जितने भी स्वरूप हैं, जिन जिन भी माध्यमों से, जिन भी मीडियम से आपका विकास होता है, उसको मुख्य रूप से दो भागों में आप बांट सकते हो। इसमें हम कहते हैं पहला जो होता है जैविक प्रक्रियाओं द्वारा विकास, यानी कि बायोलॉजिकल प्रोसेस से आपका जो भी विकास होगा, एक ये। दूसरा होगा संज्ञानात्मक प्रक्रिया। लो भाई खुश हो जाओ, क्यों खुश हो जाओ कि ये वो शब्द आ गया जो कि आपको आपके टेट के एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है, और इसके पढ़ के हम परेशान कि भी संज्ञानात्मक क्या होता है, संज्ञानात्मक विकास कैसे कहेंगे, किसे कहेंगे, यानी कि कॉग्निटिव प्रोसेस। अब ये भी इंग्लिश में बड़ा डिफिकल्ट वर्ड है कि कॉग्निटिव किसे कहेंगे। अब भाई सीधा सा मतलब है परसेप्शन, परसेप्शन कह सकते हो इसको आप, या कह सकते हो ज्ञान या अनुभव, इसे ही हम कहते हैं क्या, संज्ञानात्मक, संज्ञान। संज्ञान वर्ड समझते हैं आप, सरकारी पत्रों में आपने पढ़ा होगा कि इसे संज्ञान में लिया जाए, या परीक्षा, या आपने सॉरी परीक्षा कह रहा हूँ, या आपने फिल्मों में देखा होगा एक संज्ञान लिया गया, आपने पेपर में पढ़ा होगा, न्यूज़पेपर में संज्ञान लिया गया। ये संज्ञान लेने का अर्थ क्या है? आपके अपने ज्ञान में आ गया, आपके अनुभव में आ गया, तो उसी को हम क्या कहते हैं? संज्ञानात्मक या कॉग्निटिव प्रोसेस। दूसरी तरफ है बायोलॉजिकल प्रोसेस। तो आपका जो विकास होता है या जिस बालक को आप शिक्षा देने वाले हैं उसका जो विकास होगा आप ऑब्जर्व करेंगे, या आपके बालक होंगे घर में या जिनके नहीं होंगे उनके बड़े भाई के, ताऊ के या पड़ोस में बच्चे होंगे, आप उसको माइनर लेवल पर, छोटे लेवल पर ऑब्जर्व कर, ऑब्जर्व करेंगे तो आप देखेंगे कि उसके अंदर दो प्रकार के परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं। आगे भी मैं चीज़ें आपको जब समझाऊंगा तो आपको समझ में आएगा, हाँ, कि दो तरह के मुख्य रूप से परिवर्तन उसके अंदर दिखाई देते हैं। तो परिवर्तन कौन-कौन से होते हैं भाई? परिवर्तन होते हैं आपका जैविक प्रक्रिया यानी बायोलॉजिकल प्रोसेस के थ्रू परिवर्तन होगा, और दूसरा होता है संज्ञानात्मक यानी कि कॉग्निटिव प्रोसेस के थ्रू परिवर्तन दिखाई देगा भाई आपको। ठीक है भाई, बायोलॉजिकल प्रोसेस मतलब इसका कहने का तात्पर्य है कि आपने जो अपने जीन में पाया है, यानी कि आपने अपने माता-पिता से वंशानुगत रूप से जो प्राप्त किया है, जीन में प्राप्त किया है, कितने अरे इसने जो बच्चा है ये अपने दादा पे गया है, ये अपनी दादी पे गया है, तो मतलब क्या है, जीन्स जीन्स फॉरवर्ड हो रहे हैं आपके दा, दादा से आपके पिता को, आपके पिता से आपको, आपके नाना नानी से आपकी मम्मी को, आपकी मम्मी से आपको। तो कुछ गुण होते हैं घर में, जैसे कोई बालक होता है वो शैतानी कर रहा है, ऐसा कोई कार्य कर रहा है जो उस घर का कोई पूर्वज करता था, तो क्या कहा जाता है, उसे उसके जीन से प्राप्त है। साथ ही जो आपकी बायोलॉजिकल प्रोसेस होती है वो वंशानुगत रूप से प्राप्त जीन के फलस्वरूप होती है। जो जीन्स आपने प्राप्त किए अपने पेरेंट्स से, अपने पालकों से, उसके फलस्वरूप आपकी जो है वृद्धि होती है, उसे हम क्या कहते हैं, वंशानुगत रूप से जो प्राप्त होता है उसे बायोलॉजिकल कहते हैं। और इसमें क्या क्या आता है, आपकी लंबाई। भाई कहा जाता है कि माता पिता लंबे हैं तो बच्चा क्या होगा, लंबा होगा। अगर माता पिता छोटे हैं तो बच्चा क्या होगा, छोटा होगा। नहीं, लंबाई कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स, आपके माता, आपके पिता, उनसे जो आपको जीन प्राप्त हुआ है उससे क्या होता है, आपकी लंबाई डिसाइड होती है। भार या वजन, आपका भार कैसा होगा, आपके जीन जिस प्रकार के हैं, या आपके पेरेंट्स या आपके पूरे परिवार में जिस तरह की जनरेशन चलती आई है उसमें भार या वजन, ये भी आपके क्या है, बायोलॉजिकल वृद्धि है, जैविक विकास है। मस्तिष्क, हृदय, फेफड़े आदि का विकास आदि, हृदय का विकास ऐसा नहीं कि दिल की धड़कनें बढ़ गई या दिल जो है मांगे मोर या दिल किसी पे आ गया, ऐसा हृदय नहीं। हृदय का विकास करने का मतलब ग्रोथ, समृद्धि, ठीक है। ये क्या कहलाएगा, हृदय के आकार में बढ़ना, फेफड़ों का आकार बढ़ना, मस्तिष्क का आकार बढ़ना, भार बढ़ना, वजन बढ़ना, लंबाई बढ़ना, ये सारी बातें क्या हैं, आपके बायोलॉजिकल प्रोसेस हैं, जैविक प्रक्रियाएं हैं। इसके अंतर्गत जो भी विकास हो रहा है वो जैविक प्रक्रिया के अंतर्गत होने वाला विकास है। एक जिसे आप थोड़े बहुत ग्रोथ भी कह सकते हैं या ग्रोथ कहें तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरा है संज्ञानात्मक यानी ज्ञान और अनुभव। अब भैया ज्ञान किसे कहेंगे? ज्ञान का अर्थ क्या है? ये ही अपने आप में बड़ा व्यापक शब्द है। ज्ञान वह नहीं जिसे आपने किताबों से प्राप्त किया, ज्ञान यह वह नहीं जिसे आपने स्कूल में सीखा, ज्ञान वह नहीं जिसके आधार पर आपने सर्टिफिकेट लिया, ज्ञान वह है जो आपको मानव होने के नाते होना चाहिए, आपके सामाजिक विकास में जो योगदान दे, आपके आसपास के वातावरण के विकास में जो योगदान दे और आपको एक अच्छा इंसान बनाए, वो ज्ञान कहलाता है। ज्ञान जो आपको हमेशा सकारात्मकता की ओर ले जाए, नकारात्मकता की ओर नहीं, वो आपका ज्ञान कहलाएगा। तो ज्ञान और अनुभव मतलब आपने क्या सोचा, समझा, अनुभव से क्या प्राप्त किया समाज से, वो कहलाएगा आपका ज्ञान और वो कहलाएगा अनुभव। इससे होने वाले विकास को हम संज्ञानात्मक विकास यानी जिसे कहें कि कॉग्निटिव प्रोसेस के अंतर्गत रखेंगे। क्या-क्या बातें आएंगी भाई? आप चिंतन करते हो, चिंतन करते हो या फिर चिंता करते हो? सोच लेना इस बात को कि आप चिंतन कर रहे हो या फिर चिंता कर रहे हो। चिंता और चिंतन में बड़ा फर्क है मेरे दोस्त। चिंता करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, चिंतन करना स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है। जितने भी बड़े ज्ञानी हुए उन्होंने चिंतन किया, चिंता नहीं की। तो आप चिंतन करते हो, थिंकिंग या क्या कह लें कि कॉन्टेम्पलेशन जो करते हो, इंग्लिश वर्ड है थोड़ा सा डिफिकल्ट है, या थिंकिंग जो करते हो, या प्रत्यक्षण। अब प्रत्यक्षण भी अपने आप में एक भारी वर्ड है भाई। प्रत्यक्षण क्या? परसेप्शन। परसेप्शन जो लगाते हो आप अपने ज्ञान के आधार पर, अपने अनुभव के आधार पर जो प्रत्यक्षण करते हो उसे क्या कहेंगे? चिंतन हो गया, आपका प्रत्यक्षण हो गया। यानी प्रत्यक्षण को आप कह सकते हो अनुभूति, जो आप अनुभूति लेते हो तो वो इसके अंतर्गत आएगा। आपका अवधान। अब भैया इतने डिफिकल्ट वर्ड मैं इसीलिए यूज़ कर रहा हूँ कि आप जब एग्जाम दोगे, पेपर दोगे, तो आपको हिंदी में इसी तरह के वर्ड मिलेंगे। अगर आसान करना हो तो जो उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा उसे देख लेना। अवधान का मतलब होता है अटेंशन। आप जो अटेंशन देते हो किसी बात पर, प्रॉब्लम सॉल्विंग, समस्या समाधान, आप किसी भी समस्या का समाधान किस आधार पर करते हो? भाई कोई समस्या आई, आपने उसका समाधान किया, ये समाधान नहीं कर पा रहे हैं, डिपेंड करेगा आपने कितना ज्ञान, कितना अनुभव अपने जीवन में प्राप्त किया है। अगर आप एक बारह बारह वर्ष के बालक को और एक बाईस वर्ष के बालक को समान समस्या देंगे तो उसको हल करने की समस्या कहने का मतलब, मान लो आपको बोलना है कि भाई कौन सा विषय जो है आपके करियर के लिए अच्छा हो सकता है। अगर मैं दस वर्ष या बारह वर्ष के बालक को बोलूँ तो क्या वो समझ पाएगा? लेकिन भाई इक्कीस और बाईस वर्ष के बालक को बोलूँ तो उसका तुलनात्मक अध्ययन वो बहुत अच्छे तरीके से कर सकता है। किसके आधार पर? भाई इक्कीस बाईस वर्ष का है, उसने अपने विषय पढ़ के देख लिए, औरों के विषय भी देख लिए हैं, उसने समाज को देख लिया है, उसने रोजगार के अवसर को देख लिया है, तो वो अपने अनुभव और अपने ज्ञान के आधार पर यह कह सकता है कि कौन सा विषय सही होगा। लेकिन भाई दस वर्ष का बालक, बारह वर्ष का बालक इस बात को तय कर पाने में उतना सक्षम नहीं होगा, क्योंकि उसके पास उतना ज्ञान और अनुभव नहीं है। मतलब ज्ञान और अनुभव से प्राप्त जानकारी के आधार पर आप क्या कर सकते हैं, समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो ये सारी मुख्य मुख्य बातें थी जिनके आधार पर आप विकास को समझ सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
अगला बिंदु है कि विकास की अवस्थाएं, वो कौन-कौन सी अवस्था है, स्टेज है जिसके आधार पर हमारा विकास होता है। ये भी एकदम जनरलाइज है, इसको समझने के लिए ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक सामान्य अपने जीवन का विकास देखें कि आप बचपन से लेकर अभी तक किन-किन अवस्थाओं से गुजरे हैं, या आपके फैमिली मेम्बर जो होते हैं या आपके समाज के लोग किन-किन अवस्थाओं से होकर गुजरते हैं। तो हम यहाँ पर एक जनरलाइज देखेंगे, इसके बाद स्पेसिफिक फॉर्म में देखेंगे जो आपके एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है कि एग्जाम में आपको किन बातों का ध्यान रखना है, किस कैटेगरी में आपको बांटना है। एक जनरलाइज वे पे देखते हैं कि हमारे जीवन में कौन-कौन सी अवस्था आती है जिसके अवस्था के आधार पर हम जो है अपने विकास की अवस्थाओं का निर्धारण करते हैं। तो पहली अवस्था जो है वो है प्रसव पूर्व की अवस्था। भाई प्रसव पूर्व की अवस्था मतलब क्या कि आपका अभी बर्थ नहीं हुआ है, आप अभी जन्मे नहीं है, तो वो क्या कहलाएगी आपकी प्रसव पूर्व अवस्था। ये अवस्था जो होती है आपकी पहली कहलाती है भ्रूण अवस्था। जब किसी माता के पेट में या जब आप गर्भ में भ्रूण आता है, उस भ्रूण की अवस्था कहलाएगी इसमें। दूसरी है गर्भावस्था। गर्भावस्था क्या होगा, गर्भाधान यानी कि भ्रूण की अवस्था चलती है आपकी गर्भाधान से लेकर कहाँ तक, आठ सप्ताह तक, एट वीक तक आपकी चलेगी गर्भाधान की अवस्था। अब एट वीक से लेकर के मतलब आठ सप्ताह से लेकर आपके जन्म के पहले तक, मतलब गर्भाधान हुआ वहां से लेकर के जन्म होने से पहले तक शिशु कहाँ रहता है, गर्भ में रहता है, तो ये क्या कहलाएगी, गर्भावस्था। अब दूसरी बात करते हैं नवजात। नवजात क्या कहलाएगा भाई, नवजात आपका जन्म हुआ, जन्म से लेकर के पंद्रह दिन तक, पंद्रह दिन तक की अवस्था क्या कहलाएगी आपकी नवजात अवस्था कहलाएगी। ये किसके अंतर्गत आएगी, शैशव अवस्था हम देख रहे हैं भैया अभी, ठीक है। गर्भ प्रसव पूर्व अवस्था खत्म हो गई, इसी के अंदर क्या है आपका गर्भावस्था आई। अब दूसरा आ गया आपका शैशव अवस्था, इसमें आपके जन्म से लेकर पंद्रह दिन का समय क्या कहलाएगा, शैशव अवस्था कहलाएगा। और पंद्रह दिन के बाद से नवजात अवस्था सॉरी कहलाएगा। और पंद्रह दिन से लेकर के आपकी जनरलाइज वे में देखें तो दो साल तक, टू इयर्स तक की आपकी एज क्या कहलाएगी, वो शैशव अवस्था के अंदर आएगी। शैशव अवस्था के बाद जो स्टार्ट होता है वो आपका होता है प्रारंभिक बाल्यकाल और मध्य बाल्यकाल, ठीक है। प्रारंभिक बाल्यकाल और मध्य बाल्यकाल क्या किसे कहलाएंगे, किसे कहेंगे भाई, आपकी मान लो कि दो वर्ष से लेकर के आपके पाँच छः साल की जो आयु है, जिसमें आप खेलते कूदते हैं, खेलते कूदते हैं, समस्याओं को समझते हैं, कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व कर पाने में सक्षम होते हैं, ये प्रारंभिक बाल बाल्यकाल आपका कहलाएगा। मध्य बाल्यकाल भी कब आएगा, मध्य बाल्यकाल जो आएगा आपका वो पाँच से पाँच या छः वर्ष से पाँच या छः वर्ष से लेकर के अगला आपके लगभग ग्यारह से बारह वर्ष की आयु तक के हम देख सकते हैं मध्य बालकाल को। उसके बाद आता है भैया आपका किशोरावस्था। किशोरावस्था में पहला आपका तरुण, तरुण अवस्था वही है बारह तेरह वर्ष की अवस्था, जिसे हम कहते हैं कि इस उम्र में बच्चों को संभालना क्या है, बहुत ज़रूरी है। यानी कि आपको बारह से लेकर के चौदह वर्ष की आयु तक, यहाँ तक क्या होता है, यहाँ हम बहुत ही यहाँ से लेकर यहाँ तक माता पिता की शरण में होते हैं। माता पिता बड़े संभाल के हमको बड़ा करते हैं, हम उनका कहना मानते हैं, उनकी बातों को मानते हैं, उनकी चीज़ों को सीखते हैं। और यहाँ पाँच वर्ष की आयु से लेकर के यहाँ पर पाँच से छः वर्ष की आयु से मध्य बाल काल से लेकर के आपका किशोरावस्था किशोरावस्था तक आने तक बारह से चौदह तक की आयु तक बच्चा जो है माता पिता के कंट्रोल में होता है, साथ ही साथ शिक्षक के नियंत्रण में होता है। तो ये जो शिक्षक पाँच वर्ष की आयु से लेकर के चौदह पंद्रह वर्ष की आयु तक के बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं, शिक्षा दे रहे होते हैं, उन्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस अवस्था में बच्चा जो है वो बहुत ही कोमल है, एक कच्चे घड़े की तरह है, जिसे जो आकार देंगे आप उस आकार में वो घड़ा जाएगा। अगर यहाँ पर आकार में उलटफेर हुई तो बच्चा जो है, भविष्य जो है वो खतरे में है। तो भैया यहाँ पर बच्चों को टीच करते वक्त आप खास बात का ध्यान रखें। उसके बाद आती है प्रौढ़ अवस्था। अरे वो वही अवस्था है प्रौढ़ अवस्था। अच्छा, किशोरावस्था जो कहलाएगी वो आपकी लगभग चौदह वर्ष से लेकर के अठारह वर्ष की आयु तक आपकी क्या कहलाएगी, ये अवस्था किशोरावस्था कहलाएगी। किशोरावस्था के बाद आपका आता है प्रौढ़ अवस्था। प्रौढ़ अवस्था भाई वो उम्र है जब हम जो है पिक्चर देखना स्टार्ट कर देते हैं और पिक्चरों, कहानियों को सच मानकर अपने जीवन को उसी दिशा में ले जाते हैं। ध्यान रखना इस बात को, पिक्चर केवल आपके मनोरंजन के लिए है, आपके जीवन के निर्माण के लिए नहीं है। जीवन का निर्माण आपके गुरु करेंगे, आपके पालक करेंगे अपने अनुभवों के आधार पर। यहाँ वो उम्र है जहाँ बच्चे के जीवन में कुछ और बदलाव दिखाई देते हैं, उसके सोचने समझने की क्षमता विकसित होती है, उसके अपने जीवन में नए निर्णय करने होते हैं, उन निर्णयों के आधार पर उसका आगे का भविष्य जो होता है वो निर्धारित होती है। इसके बाद की अवस्था प्रौढ़ावस्था जो होती है, इसमें प्रारंभिक, मध्य और उत्तर। प्रारंभिक को आप ले सकते हैं कि अठारह साल से लेकर के आप बीस बाईस साल तक बोल सकते हैं। मध्य अवस्था को आप बीस बाईस से लेकर के चालीस साल तक या बयालीस साल तक बोल सकते हैं, और चालीस से लेकर के आपके साठ सत्तर अस्सी तक जब तक आप जीवित हैं वो क्या कहलाएगी, आपकी उत्तर प्रौढ़ अवस्था कहलाएगी। ठीक है, ये एक जनरलाइज फॉर्म था। आगे हम देखते हैं कि और कौन से, एक वैज्ञानिक है रॉस। रॉस इसलिए पढ़ना जरूरी है कि कभी भी परीक्षाओं में पूछ लेता है कि रॉस के अनुसार हमारे जीवन के विकास की विभिन्न अवस्थाएं क्या है। तो इसको भी देख लेते हैं कि रॉस क्या कहते हैं। रॉस का कहना है कि आदमी का जो व्यक्ति का जो शैशव काल होता है वो शैशव काल एक से तीन वर्ष की आयु तक होता है। प्रारंभिक काल को कहते हैं कि तीन से छह वर्ष की आयु तक व्यक्ति का प्रारंभिक बाल्यकाल कहा जाएगा। छह से बारह वर्ष की आयु को कहा जाएगा उत्तर बाल्यकाल, और तेरह से अठारह वर्ष की आयु के बच्चों को कहा जाएगा किशोरावस्था। ठीक है, अब आ जाते हैं कि स्पेसिफिक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमको क्या ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको चीज़ें ध्यान रखनी है कि विकास की अवस्थाएं अगर पूछा जाए आपसे एग्जाम में तो खैर कहने के लिए तो विकास की अवस्थाएं अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अपने अनुसार अलग-अलग ली है, लेकिन फिर भी परीक्षा में पूछा जाता है कि कौन सी अवस्था कितने वर्ष से कितने वर्ष तक रहती है। तो जनरलाइज वे पर देखें अगर हम, तो हम देखेंगे कि विकास की अवस्थाएं, जो गर्भावस्था है वो गर्भाधान से लेकर कब तक रहती है, जन्म तक रहती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब गर्भ आता है, गर्भ से लेकर जन्म तक की चीज़ें होती हैं वो क्या कहलाती हैं, ये आपकी गर्भावस्था कहलाएगी। नाम से भी स्पष्ट है कि गर्भावस्था हम किसे कहेंगे। दूसरा आता है आपका शैशव अवस्था, जिसे इन्फेंसी कहते हैं। ये आपके जन्म से लेकर, जब आपका जन्म हुआ उससे लेकर के दो वर्ष की आयु तक आपका क्या कहलाएगा, ये आपकी शैशव अवस्था कहलाएगी। प्रारंभिक बाल्यकाल अवस्था हम उसे कहेंगे दो वर्ष से लेकर छः वर्ष तक। आप वही पाँच से छः साल की आयु में आप क्या करते हैं, आजकल तो बच्चे तीन साल में भी स्कूल भेज देते हैं, प्ले स्कूल चले गए। माता पिता के पास इतना समय नहीं है कि वो बच्चों को दे पाएँ। या अभी जो आ, परिवारों के रहने की जो व्यवस्था है वो संयुक्त परिवार से कहाँ चली गई है, एकल परिवार, ज्वाइंट फैमिली से हट करके आप इंडिविजुअल रहना पसंद करते हैं। इसका बहुत बड़ा असर पड़ता है बच्चों पर, क्योंकि पहले जो संयुक्त परिवार होते थे उसमें माता पिता के अलावा दादा दादी, चाचा चाची, बुआ, ये सारे लोग होते थे जो कि बालक के विकास में अपना योगदान देते थे, उनके मानसिक विकास में अपना योगदान देते थे। लेकिन वर्तमान सामाजिक व्यवस्था में चूंकि एकल परिवार हो गए हैं, तो ये पाँच से छः वर्ष की आयु जो होती है बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है बच्चों के लिए, क्योंकि यहीं से वो चीज़ों को समझना सोचना स्टार्ट करता है। अगली आती है उत्तर बाल्यकाल अवस्था, जो कि छः से बारह वर्ष की होती है। यहाँ व्यक्ति आपका पाँचवीं पहली पहली बोल सकते हैं, या P P one P P two जो कल्चर होता है कि P P one P P two में होता है, स्कूल जाना स्टार्ट करता है और वहाँ से लेकर छठवीं सातवीं तक की शिक्षा इस अवस्था में वो ग्रहण करता है। आप छठवीं से सातवीं या आप पहले से लेकर छठवीं सातवीं तक के बच्चों को ऑब्जर्व करेंगे तो उनमें हो रहे जो परिवर्तन दिखाई देते हैं वो आपको उत्तर बाल्यकाल में मिलेंगे। और बारह से अठारह वर्ष की आयु को जो हम काउंट करेंगे इसको हम किशोरावस्था में काउंट करेंगे। इस एज पर आकर के बच्चा जो है वो थोड़ा समझदार हो जाता है और चीज़ों को ऑब्जर्व करना, थोड़ा समझदारी से व्यवहार करना, ये सारी चीज़ें स्टार्ट करता है। अब देख लेते हैं कि विभिन्न अवस्थाओं में परिवर्तन किस किस प्रकार के होते हैं। अभी इसमें हम थोड़ी बहुत बातें देखेंगे, इन सभी अवस्थाओं को डिटेल में हम आगे बढ़ने वाले हैं। एक बेसिक बेसिक चीज़ें देख लेते हैं कि क्या क्या अंतर हमको विभिन्न अवस्थाओं में दिखते हैं। तो जो आपकी गर्भावस्था होती है इसमें क्या होता है, व्यक्ति की रचना, मतलब किस प्रकार का शरीर होगा, गर्भ में शिशु का शरीर बनता है, उसका आकार ले लेता है पूरा वो, उसका भार, ये सारे परिवर्तन हमको कहाँ दिखाई देते हैं, ये सारे परिवर्तन हमको गर्भावस्था में किस दिखाई देते हैं। शिशु किस प्रकार से आकार ले रहा है, उसका हृदय कब बन रहा है, उसके फेफड़े बन कब बन रहे हैं। होता है ना, सोनोग्राफी लोग कराते हैं कि बोलते हैं बच्चे का हार्ट बन गया, बच्चे के हाथ पैर बन गए, बच्चे का फेफड़ा बन गया। इस आधार पर लोग डिफाइन भी करते हैं, आपने जनरल लाइफ में देखा होगा। दूसरा होता है शैशव अवस्था। इस अवस्था में क्या होता है, बच्चा एडजस्टमेंट सीखता है, समायोजन सीखता है। क्या सीखता है? समायोजन। किस प्रकार का समायोजन भाई?
ये वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूँ ताकि आपके एग्जाम में आए तो आप इसे बना पाए। एडजस्टमेंट करता है कब? शैशवावस्था में। मैंने कौन सी अवस्था बताई? शैशवावस्था किस किस ईयर में बताई थी वो आप कमेंट में बताएंगे कि किस साल से किस साल तक शैशव अवस्था कहा जाता है। यहाँ पर उसके अंदर कुछ कुछ संवेगात्मक क्रियाएं स्टार्ट होती हैं। संवेगात्मक कहने का मतलब है उसके अंदर कुछ इमोशनल चीज़ें आना स्टार्ट होती हैं, वो इमोशंस कुछ सीखता है, संवेग उसके अंदर आने स्टार्ट होते हैं। संवेगात्मक विकास आपको देखने को मिलता है कहाँ? यहाँ। संवेगात्मक को क्या कहेंगे हम? इमोशनल। इमोशनल कुछ चीज़ें उसके अंदर दिखाई देती हैं। किस तरह की वो गुस्सा करना स्टार्ट करता है, वो हंसना स्टार्ट करता है, वो रिएक्ट करना स्टार्ट करता है, वो आपसे प्रेम करता है, वो समझता है कि मेरी माता कौन है। माता के अलावा परिवार में जो सबसे अच्छा व्यक्ति उसे लगता है, जो उसे घुमाता है, फिराता है, खिलाता है, उससे उसका अटैचमेंट एक अलग प्रकार का हो जाता है। तो इन इमोशंस का, इन संवेगों का विकास जो है यहाँ पर होता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था, भाई प्रारंभिक बाल अवस्था मतलब लगभग वो आपका पाँच से छः वर्ष की आयु है प्रारंभिक बाल बाल अवस्था। तो आप सोचिए कि पाँच से छः वर्ष की आयु में आप क्या करते थे। इस आयु में आप दोस्तों के साथ घूमते थे, फ्रेंड्स के साथ घूमते थे, यानी आपको क्या पसंद आ गया था? आपको ग्रुपिंग पसंद आ गया था। आप एक ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, लोगों के साथ नए दोस्त बनाते हैं, नए यार बनाते हैं, आसपास के बच्चों के साथ खेलते हैं। तो यहाँ पर क्या होती है, आपके अंदर समूह प्रवृत्ति का विकास होता है। किसका विकास होता है? समूह प्रवृत्ति, यानी ग्रुप करने की, ग्रुपिंग करने की आपकी प्रवृत्ति का विकास होता है। इसके अलावा यहाँ पर आपका जिज्ञासु प्रवृत्ति, जिसे क्या कहते हैं, क्यूरियोसिटी। इस वर्ग के बच्चे में आप देखना, जो पाँच साल से लेकर के बारह साल का बच्चा होगा, इसके अंदर क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये बहुत सारी चीज़ों को जानने का प्रयास करता है। तो यहाँ पर आपको वो सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। दोनों ही अवस्थाओं में आप उत्तर बाल्यकाल और प्रारंभिक बाल्यकाल को लगभग एक साथ मिला के देख सकते हैं। इन दोनों ही अवस्थाओं में आपके अंदर जिज्ञासु प्रवृत्ति का विकास हुआ होगा, आपने नए दोस्त बनाए होंगे, आप ग्रुप करने की आपकी जो हैबिट है, ग्रुप बनाने की जो हैबिट है, वो आपकी यहाँ पर बड़ी होगी। सबसे महत्वपूर्ण है आपका किशोरावस्था, एडोसेंट। इस अवस्था में क्या क्या चीज़ें होती है? इस अवस्था में आपके अंदर संवेगात्मक के साथ साथ क्या होता है, आपकी सामाजिक और आपका नैतिक विकास शुरू हो जाता है। यानी आप इमोशनल्स के साथ साथ आप सोशल और आपका एथिकल डेवलपमेंट ये स्टार्ट हो जाता है। कैसे स्टार्ट हो जाता है भाई? आप समाज को समझना शुरू कर देते हैं, आप चीज़ों को अलग नज़रिए से ऑब्जर्व करते हैं, आपके अंदर इमोशंस काफ़ी स्ट्रांग हो जाते हैं, आप जो है अपने इथिक्स आपके डेवलप होते हैं, इंटरनल इथिक्स जो कि आपने लोगों से सीखे होते हैं, समझे होते हैं। पाँच छः साल का बच्चा बारह साल की आयु तक जो देखता है, ऑब्जर्व करता है, किशोरावस्था में पहुंचता है, उसके उसके अंदर इमोशंस आते हैं, वो अपनी सोसाइटी को बहुत बेहतर तरीके से समझने का प्रयास करता है, कुछ अपने लॉजिक भी वो क्रिएट करता है, कुछ अपने एथिक्स भी वो क्रिएट करता है। तो ये मोटा मोटा मैंने बताया। आगे चलकर हम इन सभी बिंदुओं को डिटेल में देखेंगे कि भैया आपके गर्भावस्था में, शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में और आपके उत्तर बाल्यावस्था में और आपके किशोरावस्था में किस किस प्रकार के परिवर्तन दिखाई देते हैं, उनको विभिन्न पहलुओं के आधार पर हम इसकी विवेचना करेंगे या इसको डिटेल में पढ़ेंगे। आशा करता हूँ जितनी भी चीज़ें मैंने आपको समझाई या बताई हैं अभी, वो आपको समझ में आई होगी। ये जनरल इंट्रो था आपके बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का, जिसमें हमने बाल विकास के विभिन्न पहलुओं की बात की और शिक्षा शास्त्र को समझने का प्रयास किया। आगे आने वाले लेक्चर्स में हम इन सभी बिंदुओं को एक एक करके डिटेल में देखते चलेंगे। यही चीज़ें हम इस पेपर में पढ़नी है और आगे हम देखेंगे कि प्रश्नों को हल करने के लिए हमको किस तरह के लॉजिक की या किस तरह के इंटेलेक्चुअल चीज़ों की ज़रूरत है या किस तरह हम प्रश्नों को हल कर सकते हैं। धन्यवाद।